बीजेपी अधिक्ष अमित शाह पार्टी की चुनावी तयारी को और प्रभावी बनाने के लिए 36 गड़ के अंबिकापुर में दो दिन रहेंगे रोट्शो कर सर्गुजा संभाग में बीजेपी के लिए मस्बूत इस्थिती तयार करने की कोशिश करेंगे अमित शाह का अंबिकापुर में रोट्शो करना बेहत महतवपूर माना जा रहा है क्योंकि वर्तमान विधान सभाव में सर्गुजा संभाग में बीजेपी और कॉंग्रेस साथ साथ सीटों के साथ बराबरी पर है नेता पतिपक्ष टीएस सिहदेव का गढ़ होने के कारण कॉंग्रेस ने वहाँ पहले से ताल ठोक रकी है और ऐसे में अमिश शाह के रोडशो और मुख्यमंत्री की विकास यात्रा दोनों को जोड़ कर बीजेपी वहां राचनेतिक संदेश देने की रणनीती पर काम कर रही है दोरे के दोरान अमिश शाह बीजेपी के कोर ग्रुप की बैठक में भी बैठक भी ले सकते हैं ऐसी भी जानकारी मिल रही है जिसमें वो अब तक की तयारी और मिशन 65 प्लस पर चर्चा करेंगे शाह का विमान सुभा 11.45 मिनट पर अमिकापुर के दरीमा विमान पटी पर उत्रेगा यहां स्वागत के बाद शाह दोपैर 12 से दो बजे तक मुक्यमंत्री के साथ विकास यात्रा के रोडशो और आम सभा में शामिल होंगे शाह 11 जून को सुभा 8.45 बजे दिल्ली के लिए रवाना होंगे मुक्यमंत्री डॉक्टर अमन सिंग रविवार सुभा 9 बजे हलिकॉप्टर से राइपूर पहुँचेंगे सीम 11 जून को जस्पूर दोरे के बाद 12 जून को राजधानी लोटेंगे बीजबी के चुनावी तयारी को और आगे बढ़ाने के लिए प्रधानमंत्री मोदी 14 जून को भिलाई आ रहे हैं वो भिलाई स्टील प्लांट के एक्स्पेंशन का शुभारम करेंगे मोधी कार से भिराई स्टील प्लांट देखेंगे और एक्सपेंशन यूनिट का भी लेंगे जैसा